इस वीडियो में हम लोग सिग्मंड फ्रायड के दर्शन और सौंदर्य शास्त्र को डिस्कस करेंगे। सिग्मंड फ्रायड एक आधुनिक युग के जो महान मनोचिकित्सक थे और ये पहले ऐसे वैज्ञानिक थे जिन्होंने मन की अंतरतम ग्रंथियों को सुलझाने के प्रयत्न किए। तो आइए इनके सिद्धांतों के बारे में थोड़ा विस्तार से जानने और समझने की कोशिश करते हैं। नाइनटीन सेंचुरी में सिगमंड फ्रायड ने मनोविज्ञान को एक स्वतंत्र विज्ञान के रूप में विकसित किया। इससे पहले मनोविज्ञान को दर्शन के अंतर्गत पढ़ा जाता था और इस वक्त मनोविज्ञान का उद्देश्य वयस्क मानव चेतना का विश्लेषण और अध्ययन करना था। फ्रायड ने इस परंपरागत चेतना के मनोविज्ञान का विरोध किया और मनोविश्लेषण संबंधी कई नई संकल्पनाओं को प्रतिपादित किया, जिस पर हमारा आज का आधुनिक विज्ञान टिका हुआ है। उन्होंने मन की भूमि पर ही समस्त कलाकृतियों की रचना का विश्लेषण किया। इन्होंने बहुत तरह के सिद्धांत दिए जो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले कि हम इनके सिद्धांतों की चर्चा करें, सिगमंड फ्रायड की थोड़ी सी बायोग्राफी के बारे में हम जान लेते हैं, क्योंकि वे स्वयं भी कहते थे कि किसी भी व्यक्ति के जीवन का उसकी रचनाओं और कलाकृतियों पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। तो सिगमंड फ्रायड के जीवन को जाने बिना हम कैसे रह सकते हैं। सिगमंड फ्रायड का जन्म ऑस्ट्रिया के हंगरी साम्राज्य के फ्रीबर्ग नामक शहर में हुआ था। उनके माता-पिता यहूदी थे और पिता के जो फ्रायड के पिता थे वे ऊन के व्यापारी थे और उनकी माता इनके पिता की तीसरी पत्नी थी, मतलब इनकी माँ उनके फादर ने थर्ड मैरिज की थी जिससे ये पैदा हुए थे। फ्रायड अपनी सात भाई बहनों में सबसे बड़े थे और तीन साल की उम्र में फ्रायड के पिता लाइपसिंग आ गए थे और उन्होंने एक साल बाद फिर वियना चले गए, जहां वे अस्सी सालों तक रहे। फ्रायड ने वियना से ही 1881 में डॉक्टर ऑफ मेडिसिन किया और 1938 में हिटलर के नाजी विद्रोह के कारण फ्रायड भागकर लंदन आ गए। ये जो इनका ट्रांजिट पीरियड था, जब वे लंदन आए थे तब ही इनके कलाओं से संबंधित काफी सारी चीजें इनके जीवन में आने लगी थी, जो हमें आगे चल के हम डिस्कस करेंगे। लंदन में ही उन्होंने 1939 के सितंबर महीने में उनकी मृत्यु हो गई थी। यहाँ जो कुछ चित्र आप देख रहे हैं जिसमें सिगमंड फ्रायड के परिवार का दृश्य है, जिसमें उनकी माँ का फोटो है, साथ में वे अपनी डॉटर, अपनी पुत्री के साथ एन्ना फ्रायड के साथ भी दिख रहे हैं और अपनी पत्नी के साथ भी वे दिख रहे हैं और उनकी सबसे बड़ी पुत्री उनके साथ है। तो इस तरीके से हम उनके जीवन की एक झलक इन चित्रों के माध्यम से पाते हैं।
फ्रायड के प्रारंभिक जीवन को देखने पर हमें पता चलता है कि आरंभ से ही उनका झुकाव जो था वो तंत्रिका विज्ञान की ओर था, न्यूरोसाइंस की ओर था। तो सन 1873 में, 1873 से 1881 के बीच उनका संपर्क जो वहां के सबसे मशहूर तंत्रिका विज्ञानी थे अर्नस्ट ब्रूकी, उनसे हुआ और फ्रायड और अर्नस्ट ब्रूकी इनसे बहुत प्रभावित हुए और उनकी प्रयोगशाला में, लैब में उन्होंने काम करना आरंभ कर दिया। तो शरीर विज्ञान है, तंत्रिका विज्ञान है, इन सब के बारे में इसी दौरान उन्होंने कई सारे शोध पत्र प्रकाशित किए। उसके बाद फिर वे ब्रूकी से अलग हो गए और इसके भी बहुत सारे रीजन थे, क्योंकि जो इनकी फिलोसफी थी वे ब्रूकी से आ, आ, नहीं मेल खाते थे, उनके विचारों में मतभेदता आ गई थी। इसके कारण फिर वे ब्रूकी से अलग हो गए और उन्होंने अपना एक निजी व्यवसाय चिकित्सक के रूप में प्रारंभ कर दिया। तो सिग्मंड फ्रायड जो थे वो एक साइको एनालिटिकल मतलब साइको एनालिसिस की थ्योरी जो उन्होंने दी, ये खुद एक साइकेट्रिस्ट थे और इनका जो हॉस्पिटल था वहां पर बहुत सारे मरीज अपनी इस तरह के बीमारियों का इलाज कराने आते थे और वे उनका इलाज उनके उनसे बातचीत करके उनके सपनों के बारे में, उनके अचेतन दिमाग के बारे में सवाल करके किया करते थे। तो इस तरीके से उन्होंने अपनी एक स्वतंत्र प्रैक्टिस शुरू करी अपने खुद के निजी चिकित्सालय में। इससे ठीक थोड़े वक्त पहले फ्रायड का संपर्क जोसेफ ब्रूअर से भी हुआ था। तो फ्रायड ने ब्रूअर के साथ में भी कई सारे शोध पत्र प्रकाशित किए, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण शोध पत्र है स्टडीज इन हिस्टीरिया, और यह एक ऐसा शोध पत्र था जिसके बाद ये बहुत ज्यादा फेमस हो गए। स्टडीज इन हिस्टीरिया एक रोगी के विश्लेषण पर आधारित था, जिसमें जिसका उन्होंने काल्पनिक नाम दिया था अन्नाओ। और ये माना जाता है कि इसी शोध पत्र पर इनका जो आगे आने वाला पूरा मनोविश्लेषणवाद, साइको एनालिसिस का जो थ्योरी था, उसके बीज इसी शोध पत्र में, इसी रिसर्च पेपर में छिपे हुए थे और ये बहुत ही मशहूर हुआ इस तरह का इनका जो शोध था। तो 1896 में ब्रूअर और फ्रायड भी पेशेवर असहमति हो गई। उसके बाद ये भी अलग हो गए क्योंकि इनकी भी विचारों में कुछ मतभेद हुए, इनके सिद्धांतों को लेकर, इनकी प्रैक्टिसेस को लेकर, और ये भी सेपरेट हो गए। इसके पश्चात फ्रायड के जीवन का सबसे महत्वपूर्ण वर्ष 1900 माना जाता है, 1900वां वर्ष, जब इन्होंने अपनी सबसे जो फेमस इनकी पुस्तक थी इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स, इसका प्रकाशन किया था। जो इसमें क्या था कि वो उनके उनके रोगियों के, जो उनके पास पेशेंट्स आते थे, उनके सपनों के विश्लेषण के बा, बारे में उन्होंने इसमें लिखा, क्योंकि बहुत ही डिटेल में ये रोगियों से बातें करते थे, उनकी अनकॉन्शियस माइंड तक जाने की कोशिश करते थे, तो उसी का पूरा विस्तार इन्होंने इस किताब में दिया है।
उन्होंने बताया कि हमारे जितनी भी सपनों में जो होती है वो हमारी अतृप्त इच्छाएं होती है, उसी का प्रतिबिंब हमारे सपनों में होता है। हम दिन भर में जितनी भी चीजें हम जो नहीं कर पाते हैं वो सब सपनों के रूप में फिर हमारे हमें दिखाई देने लगती हैं। तो इस पुस्तक ने उन्हें बहुत प्रसिद्ध बना दिया था। कई समकालीन बुद्धिजीवी और मनोवैज्ञानी उनकी ओर आकर्षित हो गए। फिर इनमें से कुछ मैं नाम का नाम लेना चाहूंगी, जैसे Carl Jung, Alfred Adler, Otto Rank और सैंडोर फ्रैंकजी के नाम प्रमुख है। तो ये सभी इनके थ्योरी से बहुत ज्यादा प्रभावित हुए और इनसे जुड़े। तो इन सभी व्यक्तियों में फ्रायड का सबसे अच्छा जो संपर्क बन भी गया। कार्ल जुंग ने तो इन्हें बहुत अधिक फॉलो भी किया, लेकिन आगे चल के वो भी इनके विचारों से थोड़ा सा आ, अलग सोचने लगे और अलग हो गए सिगमंड फ्रायड से। तो इस तरीके से सिगमंड फ्रायड के जो ऑफिशियल प्रैक्टिस थी उसमें बहुत सारे बुद्धिजीवी जुड़े, लेकिन धीरे धीरे अलग होते गए। तो 1909 में 1909 के समय में क्लार्क विश्वविद्यालय के मशहूर मनोवैज्ञानिक की मनोविज्ञानी जो थे वो जी एस हॉल, इनके द्वारा फ्रायड को मनोविश्लेषण पर व्याख्यान देने के लिए आमंत्रित किया गया। तो यहाँ पर जब उन्होंने लेक्चर दिया अपने मनोविश्लेषण पर, तो वो उनकी प्रसिद्धि में सबसे बड़ा मील का पत्थर साबित हुआ। और ये लेक्चर की वजह से ही सिगमंड फ्रायड सिगमंड फ्रायड बने। इसमें फ्रायड के अलावा युंग, व्रील जोन्स, पेरेंगजी और ऐसे अन्य बहुत सारे मशहूर मनोवैज्ञानिकों को भी आमंत्रित किया गया था। लेकिन यहाँ से फ्रायड जल्दी ही वापस आ गए, क्योंकि अमेरिका का वातावरण उनको बहुत ज्यादा सूट नहीं किया, अच्छा नहीं लगा, क्योंकि वहां पे उनके पेट में कुछ गड़बड़ी की शिकायत रहने लगी थी। और ऐसा बताया जाता है कि वहाँ की जो ईटेबल प्रोडक्ट्स थे, जो खाद्य सामग्री थी, वो उन्हें सूट नहीं करी, ऐसा बताया जाता है। तो जो जुंग की हम बात करते हैं, युंग और एडलर फ्रायड के मनोविश्लेषणवाद के कई बिंदुओं से बिंदुओं से बाद में असहमत हुए, परंतु फ्रायड ने जो सेक्सुअलिटी को लेकर अपने विचार दिए थे, उन्होंने अपने सिद्धांत में सेक्सुअलिटी पर सबसे ज्यादा बल दिया और इसको लेकर जुंग थोड़ा सा अस्वीकृत हो गए उनके इस विचारों से और वो अलग हो गए। लेकिन जुंग का जो मनोविश्लेषण था वो उसमें उन्होंने क्या ऐड किया, उसमें सांस्कृतिक विरासत, सोशलिटी को भी उन्होंने ऐड किया, जो कि सिगमंड फ्रायड भूल चुके थे, उन्होंने इस पर कोई बल नहीं दिया था। और एडलर जो थे वो एडलर ने थोड़ा थोड़ा सामाजिकता पर बल दिया। तो इस तरीके से सिगमंड फ्रायड से आगे चल के युंग और एडलर दोनों भी अलग हो गए। हालांकि ये सही है कि जितने भी पेशेवर उनके जो सहकर्मी थे वो एक एक करके उनसे अलग हो रहे थे, फिर भी उनकी प्रसिद्धि में इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ा था, वे उतनी ही फेमस पर्सनैलिटी के रूप में उभर कर सामने आ रहे थे। उन्नीस सौ तेईस में फ्रायड में के मुंह में कैंसर का पता चला, जिसके कारण उनकी जरूरत से ज्यादा बताया जाता है कि वो सिगार पीते थे, जिसका, जिसकी वजह से उन्हें मुंह का कैंसर हो गया था। और 1933 में जब हिटलर ने जर्मनी की सत्ता पर कब्जा कर लिया था तो उन्होंने साफ कहा कि फ्रायडवाद के लिए उसकी सत्ता में कोई जगह नहीं है। तो हिटलर ने फ्रायड की सारी की सारी जो पुस्तकें थी, उनकी हस्तलिपियां थी, उनको जला दिया था। और वो शायद इससे भी अधिक बड़ा बुरा व्यवहार करते फ्रायड के साथ, लेकिन थोड़ा सा पॉलिटिकल प्रेशर उनके ऊपर आ गया और जो वहां के तत्कालीन अमेरिकन राजदूत थे उन, उन्होंने जब हस्तक्षेप किया तो हिटलर ने फ्रायड से जबरदस्ती कागज पर साइन करवा लिया कि सैनिकों ने उनके साथ कोई बुरा व्यवहार नहीं किया है। इसके बाद फिर उन्हें वियना छोड़कर लंदन जाना ही पड़ा। तो लंदन में उनका बहुत भव्य स्वागत किया गया और उन्हें तुरंत ही रॉयल अकादमी का सदस्य भी बना लिया गया, जहां उन्होंने अपनी आखिरी पुस्तक मोजेस एंड मोनोथिज्म का प्रकाशन किया। यहाँ पर आप एक चित्रों में देखेंगे फ्रायड के साथ जुंग नजर आ रहे हैं और फ्रायड अपने वियना के घर में डेस्क पर पढ़ते हुए नजर आ रहे हैं, जहां पर उनका बाकी का सारा जीवन लंदन में बीता। लंदन में जाने से पहले वियना का ये घर है, बाद में वे लंदन शिफ्ट हो गए थे। तो इस तरीके से फ्रायड के सिद्धांतों की अब हम चर्चा करते हैं। तो फ्रायड ने मन या व्यक्तित्व के स्वरूप के बारे में बात करी। अब वे मन की जितनी भी हमारे अंदर की इंटरनल लेयर्स हैं, ऐसा कोई साइंटिस्ट इनसे पहले नहीं हुआ जिन्होंने शरीर से अंदर मन तक जाने की कोशिश की और उसको भी बड़े साइंटिफिक तरीके से, लॉजिकल तरीके से लोगों के सामने पेश किया। तो इस हिसाब से वो कहते हैं कि जो मन के व्यक्तित्व के स्वरूप है उसको उन्होंने गत्यात्मक, डायनेमिक डायनेमिक कहा है, डायनेमिक माना। उनके अनुसार व्यक्तित्व हमारे मस्तिष्क एवं शरीर की क्रियाओं का ही नाम है। हमारी जो पर्सनैलिटी बनती है वो हमारी बॉडी और हमारी माइंड से बनती है, हमारे इनके एक्ट की वजह से बनती है। तो फ्रायड के मानसिक तत्व होते हैं जो चेतन में नहीं आते हैं या सम्मोहन अथवा चेतना लोप की स्थिति में चेतन में आते हैं। इसे हम थोड़ा और डिस्कस में समझने की कोशिश करते हैं। ये कहते हैं कि बचपन की जो इच्छाएं हैं, जितनी भी जेंडर से रिलेटेड इच्छाएं हैं या मेंटल हमारे जितने भी स्ट्रेटेज हैं, हमारे संघर्ष हैं, वो सभी हमारी इच्छाओं से संबंधित होते हैं। इनका संबंध हमारी डिजायर से होता है, हम जितनी भी चीजें करते हैं, और इनका ज्ञान स्वयं व्यक्तियों को भी नहीं हो पाता है कई बार। तो इन्हें सामान्यतः व्यक्ति अपने डे बाय डे के लाइफ में पूरा ही नहीं कर पाता है। जब उसका ज्ञान ही नहीं है तो वो उन्हें पूरा कैसे करेगा? तो धीरे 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 वो जो डिजायर्स है वो विकृत रूप धारण करने लगती हैं, या तो फिर सपनों के रूप में या फिर उन्माद के दौरे आने लगते हैं। इस तरीके से वो सारे के सारे जो हमारी हिडन डिजायर्स हैं वो सामने आती हैं। इसको थोड़ा सा और विस्तार में वो थोड़ा बताते हैं कि कैसा डायनेमिक होती हैं ये सारे के सारे व्यक्तित्व के स्वरूप। तो इसके लिए उन्होंने तीन प्रकार की अवस्थाओं का जिक्र किया है।
और इनका जिक्र करते हुए जैसे पहला उन्होंने इड कहा, दूसरा स्तर उन्होंने अहम का कहा जिसे ईगो कहते हैं, और तीसरा परा अहम जिसे सुपर ईगो कहा जाता है। तो इन भावनाओं से प्रेरित होकर फ्रायड ने जो मन के सारे के सारे गुप्त जितने भी छुपे हुए स्तर है उनको खोजने का बीड़ा अपने साथ में उठाया। तो अब इसको डिटेल से समझते हैं। इड जो है सबसे पहला वो है मनुष्य की उत्पत्ति के जन्म के साथ ही हो जाता है। इसका जो इड है वो जन्म के साथ ही मनुष्य में विद्यमान रहता है और फ्रायड इसे व्यक्तित्व का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा मानते हैं। और इसकी जो कंटेंट होते हैं, विषय वस्तु होती हैं, वो वो इच्छाएं होती हैं जो लिबिडो से संबंधित होती हैं। यानी कि लिबिडो का मतलब होता है कि सेक्सुअलिटी से संबंधित एनर्जी। तो इसको वो समझाते हैं, एक अलग तरीके से फिर से समझाते हैं। तो इड जो है वो अचेतन अंश होता है और इसमें जो है वो प्राकृतिक जितनी भी हमारी सेंसेस हैं, हमारी इच्छाएं वो विद्यमान रहती हैं, वो निवास करती हैं। और इसमें जो हमारे वृत्तियां हैं उसका रूप निश्चित और निर्दिष्ट नहीं हो पाता है, क्योंकि इसका प्रमुख कार्य कारण जो है वो कार्यलाप जो उत्तेजना समूहों का निष्कासन होना है। एक्चुअली में जितनी भी हमारी सहज प्रवृत्तियों की मूल मांगे होती है हमारे बॉडी में, उसी के परिणाम स्वरूप हमारे अंदर तनाव का सृजन होता है और उससे व्यक्ति को पीड़ा अनुभव होती है। तो जो है इड हमारे अंदर बचपन से ही विद्यमान रहता है और ये जो पीड़ा है, ये जो तनाव है, उसके मोचन से ही हमें सुख की प्राप्ति होती है। तो फ्रायड इसे सुख सिद्धांत भी कहते हैं आगे चल के। तो इस प्रकार ये इड होता है। और हमारा जो मन है वो हमेशा तुरंत संतुष्टि चाहता है। इस प्रकार अगर सही ढंग से अभिव्यक्ति नहीं मिलती तो ये जो हमारी इच्छाएं हैं वो विकृत रूप धारण करके व्यक्ति को प्रभावित करती हैं। अब ये जो दूसरा है व्यक्तित्व का स्तर अहम, जिसे ईगो कहा जाता है, तो ये स्वचेतना की तरह ही होता है, लेकिन अहम का जो अंश है वो है चेतना से, क्योंकि इड तो था उसका अचेतन मन, मन से जुड़ाव था, जबकि जो अहम है उसका जुड़ाव चेतन अंश से है। तो ये यथार्थ से परिचित होता है और इसलिए जितनी भी अहम से अहम जो है वो इड से संबंधित जितनी भी इच्छाएं और वृत्तियां होती हैं उनको रोकने का प्रयास करता है। थोड़ा और समझने की कोशिश करते हैं कि जो अहम है वो इड से संबंधित, इड जनित जितनी भी इच्छाएं और वृत्तियां होती हैं उसको यथार्थ रूप में ही अभिव्यक्त कर पाता है, क्योंकि हमारा इड जो है वो कई बार अनुचित इच्छाएं करता है जो नहीं करी जानी चाहिए। तो अहम क्योंकि यह यथार्थ सोचता है, यह प्रैक्टिकल सोचता है, तो उन सारी अनुचित इच्छाओं को दबाने का काम यहीं पर होता है।
किंतु जब कुंठाएं भी इड में शामिल हो जाती हैं तो व्यक्ति में थोड़ा सा असंतुलन आने लगता है। इसलिए जो अहम है हमारा, उसकी शक्ति और विवेक ही मन को संतुलित बनाए रखती है। तो इड तो स्वतंत्र होना चाहता है, इच्छाओं को अभिव्यक्त करना चाहता है, लेकिन अहम उन इच्छाओं को आ, सामाजिक तरीके से, थोड़ा संयम संयमित तरीके से, संतुलित तरीके से उनको दबाता है और एक संतुलन बनाए रखता है। और जो तीसरी श्रेणी है वो है परा अहम, सुपर ईगो। और इस सुपर ईगो का रूप जो है वो अंतरात्मा हम इसे कह सकते हैं। अंतरात्मा की आवाज जो होती है, जो बचपन से ही माता पिता जैसे बच्चों को सिखाते हैं नैतिक सिद्धांतों के बारे में, अच्छे बुरे की जो शिक्षा देते हैं, वो यहाँ पर होती है। यहाँ पे हम डिसीजन पावर रखते हैं सुपर ईगो वाली स्टेज में, क्योंकि हमारी अंतरात्मा की आवाज को हम सुन सकते हैं। तो इस प्रकार ईगो और सुपर ईगो दोनों तो चेतन अवस्था से संबंधित है और इड जो है वो अचेतन अवस्था से संबंधित है। तो इसका यहाँ फ्रायड ने बहुत अच्छा सा एग्जाम्पल दिया है मस्तिष्क के अंशों का, जो एक ग्राफ यहाँ पर दिख रहा है, इसे थोड़ा सा और स्टडी करेंगे तो यहाँ पर तीन स्टेजेस हमें नजर आ रही है, कॉन्शियस, प्री कॉन्शियस, इनकॉन्शियस, जिसे हम आ, हिंदी में आ, अलग तरीके से कह सकते हैं चेतन अवस्था, अर्धचेतन अवस्था और अचेतन अवस्था। इसे हम आ, और थोड़ा सा विस्तार से समझने की कोशिश करते हैं। फ्रायड ने आ, मन के भी तीन भाग बताए हैं, चेतन मन, अर्धचेतन मन और अचेतन मन। तो चेतन मन क्या है? चेतन मन मन का वह भाग है जिसमें मन की सारी के सारी ज्ञान क्रियाएं विचरण करती हैं। ये सभी क्रियाओं का नियंत्रण यहाँ चेतन मन में ही होता है। चेतन मन की क्रियाओं को हमें अहंकार होता है, क्योंकि हमें यहाँ पे जो भी कुछ हो रहा है हमारा, उस सब का ज्ञान होता है, हमें पता होता है। क्योंकि इन क्रियाओं में यदि कोई भूल भी हो जाएगी तो इसके जिम्मेदार हम खुद ही कहलाएंगे, क्योंकि हम पूरे अवेयर हैं इस कंडीशन में, कॉन्शियस हैं, इसीलिए इसे कॉन्शियस स्टेज भी कहा जाता है। हमारा कोई भी विचार चेतन मन से आकर ही प्रकाशित होता है। हम इसी स्टेज में आके हम एक्सप्रेस करते हैं अपने आप को, क्योंकि ये इसका जुड़ाव सेंसेस से होता है, हमारी इंद्रियों से होता है। दूसरा जो है वो अर्ध चेतन मन, सबकॉन्शियस माइंड। तो चेतन मन के जस्ट विपरीत थोड़ा सा अंदर अर्ध चेतन मन होता है, जो कि इसे हम कह सकते हैं कि चेतना की ओर उन्मुख है। मन की इस स्तर पर हमारी जितनी भी भावनाएं हैं, जितनी भी फीलिंग्स हैं, हमारी यादें हैं, स्मृतियां हैं, इच्छाएं हैं, संवेदनाएं हैं, वो सभी इसी सबकॉन्शियस में, अर्ध चेतन मन में निवास करती हैं। जो क्या होता है, एक्सप्रेस नहीं होती, किंतु थोड़ा थोड़ा चेतन मन की ओर, मतलब कॉन्शियस माइंड की ओर आने की कोशिश करती रहती है।
लेकिन कोई भी विचार जो हमारा चेतन मन प्रकाशित होने से पहले सोचता है वो इसी अर्ध चेतन मन पे आ, आकार लेता है। तो इस तरीके से सबकॉन्शियस माइंड में बहुत सारी हमारी फीलिंग्स, डिजायर्स निवास करती हैं, लेकिन वो अर्ध चेतन मन में ही रहती हैं। और तीसरा है अचेतन मन। तो अचेतन मन पूरी तरीके से अनकॉन्शियस माइंड है हमारा। यहाँ पे चेतना से परे पूरा अचेतन स्तर होता है। अचेतन मन की विचार एवं भावनाओं का ना तो हमें ज्ञात होता है, न ही इनके बारे में कोई किसी प्रकार प्रकार का हमें कोई कोशिशें करनी होती हैं। कितनी भी कोशिश कर लें, चेतना के स्तर पर अगर ये आ जाए तो हम जान लेंगे, अगर अचेतन मन में है तो हम उनके बारे में जान ही नहीं पाएंगे। तो उन्होंने जितनी भी चेतना के ऊपर लाने हेतु उनकी जितनी भी अचेतन मन में उपस्थिति जाननी हो अगर हमें, तो एक विशेष प्रकार के विज्ञान की आवश्यकता पड़ती है। उसी का एनालिसिस जो है वो सिग्मंड फ्रायड ने किया था कि इस अचेतन मन में क्या कुछ घट रहा है, यही पूरी बहुत बड़ी खोज जो सिग्मंड फ्रायड ने की है। तो मानव स्वयं कई बार अपनी क्रियाओं के कारणों को नहीं जान पाता है, और फ्रायड ने सिद्ध कर दिया कि जितनी भी घटनाएं जो अचानक से हमारे जीवन में हो जाती हैं वो किसी ना किसी विशेष कारण के कारण ही होती हैं, और ये कारण व्यक्ति जो है वो व्यक्ति की कॉन्शियसनेस से बियॉन्ड जाके कहीं ना कहीं हमारी इन अनकॉन्शियस दिमाग में ही रहते हैं सारे के सारे कारण। तो इस तरीके से सिग्मंड फ्रायड ने चेतन, अर्धचेतन और अचेतन के रूप में बहुत ही बड़ी खोज दुनिया को दी। इसको थोड़ा सा आ, समझाने की उन्होंने एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश करी है कि उन्होंने कहा कि जो हमारा मन है वो एक तरीके से नाट्यशाला, एक थिएटर के समान है, जिसमें स्टेजेस होती हैं। जैसे एक सामने ऑडिटोरियम का एक स्टेज होता है, उसके पीछे एक ग्रीन रूम होता है जहाँ सारी तैयारियां होती हैं। तो ये वो ये कहते हैं कि जो हमारा चेतन मन है वो तो एक स्टेज के समान है, उस ऑडिटोरियम के स्टेज के समान है जहां पर सारा का सारा अभिनय हो रहा होता है, और हम सब अपना वहां पे अभिनय दिखाकर, अपना खेल दिखाकर वापस से अर्धचेतन स्थिति में चले जाते हैं, मतलब अदृश्य हो जाते हैं। और जो हमारा अचेतन मन है वो उस थिएटर के, उस ग्रीन रूम के समान है जहां पे सारी तैयारियां होती हो रही होती हैं स्टेज पर आने के लिए। तो वहां पे पात्र सारे तैयारियां करते हैं, फिर जो जो अचेतन मन है वहीं पर ये सारा का सारा खेल हो रहा होता है, खेल की तैयारियां हो रही होती है और चेतन मन में आके वहां पे खेल शुरू हो जाता है। तो इस तरीके से उन्होंने एक थिएटर का एग्जाम्पल देके चेतन और अचेतन को समझाने की कोशिश की है। आगे वो ये भी कहते हैं इसके सहारे कि हम जिन भी विचारों को रोक देते हैं वे कभी भी नष्ट नहीं होते हैं पूरी तरीके से, वे हमारे मन के किसी न किसी कोने में पड़े रहते हैं।
और वहां जाकर निष्क्रिय भी नहीं रहते हैं। वे हमारे व्यक्तित्व के प्रतिकूल विपरीत कुछ ना कुछ षड्यंत्र रचते रहते हैं। और जब ऐसी कोई स्थिति आती है तो वो बिल्कुल विपरीत रूप में या कुंठा के रूप में सामने आ जाते हैं। और ये कुंठाएं कई बार मनुष्य को बीमार कर देती हैं, मानसिक बीमारी कर देती हैं, या कभी वो उग्र हो जाता है, या स्वप्न की उत्पत्ति भी इन्हीं की वजह से होती है। तो जितनी भी हमारी सारी इच्छाएं जो पूरी नहीं हो पाती वो आ, सारे के सारे अचेतन मन में चली जाती हैं, लेकिन वो हमारे स्वप्नों में या नशे की स्थिति में या हमारे निद्रा में सपनों के रूप में आती हैं, कुंठा के रूप में बार बार आती रहती हैं। फ्रायड के व्यक्तित्व संबंधी विचारों को आगे उन्होंने और डिस्क्राइब किया, जहां पे वो मनोलैंगिक विकास की स्थिति के बारे में बात करते हैं। फ्रायड ने इस अवस्था को पांच भागों में बांटा है। पहला मौखिक अवस्था, ओरल स्टेज, जो पैदा होने से एक साल के बीच में होती है। दूसरी एनल स्टेज होती है, जो दो साल से तीन साल की स्टेज में होती है। तीसरी लैंगिक अवस्था, फैलिक स्टेज होती है, जो चार साल से लेके पांच साल तक की स्टेज जिसे मानते हैं। फिर लेटेंसी स्टेज होती है, जो छह साल से लेके बारह साल की स्टेज में होती है। यहाँ पे लिबिडो काफी पावरफुल हो जाता है और उस स्टेज से एक बच्चा, एक टीनेजर बहुत प्रभावित होता है। और अंतिम स्टेज जेनिटल स्टेज कहलाती है, जो कि बारह साल से बीस साल तक की स्टेज पे होती है, जो कि मनुष्य के मैच्योर होने से लेकर उसके डेथ होने तक ये स्टेज विद्यमान रहती है। तो फ्रायड ने इन सभी स्टेजेस को बहुत ही डिटेल से डिस्क्राइब किया है और प्रत्येक मनुष्य में ये सारी अवस्थाओं से गुजरता है और वो कहीं ना कहीं उसके हर एक कारण को ये सारी अवस्थाएं प्रभावित करती है। वो जो भी काम कर रहा है जिंदगी में वो इन सारी स्टेजेस से प्रभावित होता है। उसको पूरा सेक्सुअल लाइफ इस पर डिपेंड करता है और उसके काम, जितने भी कार्य वो करता है वो इस सेक्सुअल लाइफ से ही प्रभावित होते हैं। तो इन्हीं से, इन्हीं के आधार पर वो आगे चल के इलेक्ट्रा और ऑडिपस दो तरह की ग्रंथियों की बात करते हैं, दो तरह के कॉम्प्लेक्सेस का जिक्र करते हैं। तो इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स और इडिपस कॉम्प्लेक्स को वो विस्तार से समझाते हैं कि इन्हीं के आधार पर जितनी भी आ, आ, मानव में ग्रंथियां होती हैं वो बचपन से ही उसके अंदर मौजूद रहती है। तो इडिपस कॉम्प्लेक्स के बारे में वो कहते हैं कि जो बच्चा है वो शुरू से खुद को अपने बारे में अवेयर होना शुरू होता है कि वह बॉय है, गर्ल है, वो अपने बारे में, अपने शारीरिक निर्माण के बारे में बहुत ज्यादा अवेयर होना शुरू हो जाता है। धीरे धीरे फिर वो दूसरे व्यक्तियों के बारे में जानने की कोशिश करता है, जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा बड़ा होता है। तो इस स्टेज में जैसे ही वो अपने जेंडर के बारे में अवेयर होता है तो जो पुत्र है वो माता की ओर और जो पुत्री है वो पिता की ओर आकर्षित होते हैं। क्योंकि फ्रायड ये कहते हैं कि हर एक व्यक्ति जो बचपन में बच्चा अपने अपोजिट सेक्स की ओर अट्रैक्ट होता है, तो पुत्र जो है माता की ओर और पुत्री जो है वो पिता की ओर आकर्षित होते हैं। तो इसके कारण लड़कों में माता के प्रति प्रेम और पिता के प्रति द्वंद्वता उत्पन्न हो जाती है। इसी को फ्रायड ने ओडिपस कॉम्प्लेक्स का नाम दिया है।
ये जो एडिपस कॉम्प्लेक्स है, इसका नाम सिगमंड फ्रायड ने एक प्राचीन यूनानी कथा से लिया, जिसमें एक एडिपस नाम का एक यूनानी नायक था, जिसका एक राजघराने में जन्म होता है। तो ज्योतिषियों ने एक भविष्यवाणी करी कि वो अपने पिता की हत्या करके अपनी माता से विवाह करेगा। तो परिणाम स्वरूप उसके पिता ने उसे मारने का खूब प्रयास किया, लेकिन जैसे तैसे वो ड्रामेटिक तरीके से बचकर भाग जाता है और पड़ोसी राज्य के राजा ने उसे अपना पुत्र बनाकर पालना शुरू किया। तो एक बार फिर से ज्योतिषी ने उसे बताया कि वो अपने पिता को मारकर माता से विवाह करेगा, इसलिए वो अपना अधिकतर समय घर के बाहर ही व्यतीत करने लगा। किंतु एक दिन अपने पिता को मारकर वो अपनी माता से विवाह कर लेता है और जैसे इस रहस्य का उद्घाटन होता है तो फिर वो बाद में अपनी आंखें फोड़ लेता है। तो इस तरीके से बहुत ही ड्रामेटिक तरीके से ये उपन्यास चलता है, एडिपस की जो कथा चलती है। लेकिन सिगमंड फ्रायड ने उसी से प्रेरित होकर अपने इस खोज को, अपने इस कुंठा को जो नाम दिया वो एडिपस कॉम्प्लेक्स नाम दिया। तो इसी पुराण कथा के आधार पर जो एडिपस कॉम्प्लेक्स है वो अपोजिट सेक्स के प्रति अट्रैक्शन को दर्शाता है। और आलोचकों ने उस पर यह आरोप लगाया कि उन्होंने अपने अनुभवों को इन प्रेक्षणों के साथ मिश्रित किया कि कुछ भी उनके रोगियों ने कहा, जो कुछ भी उनके रोगियों ने कहा उन्होंने आंख बंद करके उस पर विश्वास कर लिया। और फ्रायड पर यह आरोप भी लगे हैं कि मनोविज्ञान में बहुत जरूरत से अधिक कल्पनाशीलता और मिथ आदि को उन्होंने घालमेल कर दिया और सेक्सुअल डिजायर को बहुत जरूरत से ज्यादा ही उन्होंने अपने स्टडीज में स्थान दिया। इस तरह के आरोप उन पर लगते रहे हैं। इसके बाद फ्रायड के कार्य और उन पर आधारित जितनी भी मान्यताएं हम देखने पर पाते हैं कि फ्रायड ने जो मनुष्य के अंदर जो पाश्विक प्रवृत्ति है उसको जरूरत से अधिक बल दे दिया। उन्होंने ये कहा कि निम्नतर पशुओं के बहुत सारे गुण मनुष्य में विद्यमान होते हैं और उनके द्वारा जो उनकी जो मूल प्रवृत्ति है वो निर्माण लेती है। तो इस तरीके से उन्होंने तो स्टडी किया, लेकिन जो एक और उन्होंने कॉन्सेप्ट दिया नर्सिज्म, नर्सिसिज्म की थ्योरी, तो इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो इडिपस कॉम्प्लेक्स के समान ही उन्होंने नार्सिसिज्म नाम का एक कॉम्प्लेक्स या थ्योरी की बात करी है। इसका मतलब होता है आत्मरति। तो इसकी प्रेरणा भी उन्होंने यूनानी एक पुरानी कथा से ही ली है। नार्सिसस जो है वो एक प्राचीन यूनानी कथा का एक बहुत ब्यूटीफुल, बड़ा सुंदर सा एक नायक था, जो एक सुंदरी के, एक ब्यूट, एक ब्यूटीफुल लेडी के आकर्षण में हमेशा खोया रहता था। तो एक बार जब उसने एक तालाब में अपनी परछाई देखी तो वो खुद के, खुद पर ही मोहित हो गया, अपनी परछाई से ही अनुरक्त हो गया।
तब फिर उसने जैसे ही पानी की ओर झुका तो वो उसमें डूब गया और एक फूल का रूप धारण कर लिया। तो इस कथा से ये कहा जाता है कि फ्रायड ने उस व्यक्ति को नार्सिसिज्म कहा जो स्वयं से प्रेम करता है और अपने ही रूप की प्रशंसा में हमेशा कामों का आनंद प्राप्त करता है। तो फ्रायड ने निष्कर्ष निकाला कि आरंभ में शिशु में केवल जो है वो यही नार्सिसिज्म की कॉम्प्लेक्स होता है, आत्मरति का कॉम्प्लेक्स होता है। लेकिन फिर जो धीरे धीरे जब वो बाहरी दुनिया की ओर उन्मुख होता है, बाहरी दुनिया का उसे ज्ञान होने लगता है, तो वो बाहर की ओर देखता है और ये जो उसकी आत्मरति है, जो भावना है, वो बाहर की दूसरे व्यक्तियों की ओर मुड़ जाती है। तो बाहरी वस्तुओं और व्यक्तियों के द्वारा उसमें फिर ये एक्सप्रेशंस आने लगते हैं। और फ्रायड का ये भी मत था कि जितने भी अडल्ट हैं, जितने भी वयस्क व्यक्ति हैं, उनके स्वभाव में परिवर्तन नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि उनका व्यक्तित्व तो बचपन में ही बन जाता है, उनके पर्सनैलिटी की जो नींव है वो बचपन में ही पड़ जाती है, उसे किसी भी तरीके से बड़े होने पर नहीं बदला जा सकता है। इसके बाद हालांकि उन्होंने बहुत सारे रिसर्च किए, उसने उससे साबित हो गया कि जितना भी मनुष्य मूलतः भविष्य की ओर ही उन्मुख होता है। तो 23 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को लंदन में इनकी मृत्यु हो गई। इस तरीके से उन्होंने बहुत सारी अच्छी अच्छी रचनाएं करी, फेमस उन्होंने अपने शोध पत्र लिखे, बुक्स लिखी। उसमें प्रमुख किताबों के मैं नाम लूंगी। द इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स है, group psychology and the analysis of the ego है, totem and taboo, civilization and its discontents और the the introduction of psychology, ये उनकी फेमस किताबें हैं। अब कला से संबंधित विचारों की हम बात करें तो सिग्मंड फ्रायड क्योंकि इड अहम और परा अहम की बात करते हैं, इड ईगो सुपर ईगो की बात करते हैं, तो उनके जितने भी कला संबंधी विचार हैं वे भी इसी से प्रभावित हैं। तो कि वो यही कहते हैं कि कला मनुष्य की सभी साधनों का मूल काम वृत्ति है। साधनाओं का जितना भी जितने भी काम हम करते हैं उन सबका मूल काम वृत्ति ही है, उन सबका जड़ जो है वो इसी सेक्सुअलिटी में है। तो इस कला को भी उन्होंने इसी से जोड़ा है कि जितनी भी कला निर्मितियां होती हैं वो कहीं ना कहीं सेक्सुअल डिजायर के परिणाम स्वरूप ही निर्मित होती है। इसको वो और समझाने की कोशिश करते हैं तो वो ये कहते हैं कि हर एक व्यक्ति में जीवन की दो विरोधी प्रवृत्तियां मौजूद होती हैं जिनमें हमेशा से संघर्ष चलता रहता है। और ये कौन सी विरोधी प्रवृत्तियां हैं? जैसे एक तो वो जिसका संबंध आत्मरक्षा से होता है, जिसे हम अहम कहते हैं, और दूसरा वो जिसका संबंध काम वासना से, सेक्सुअलिटी से होता है, जिसे लिबिडो कहा जाता है।
तो अहम तो जो होता है वो रियल, जितना भी रियलिटी से संबंधित है उससे जुड़ा होता है, लेकिन सामाजिक रीति रिवाजों के बंधन के भीतर कार्यशील होता है। और जो लिबिडो का संबंध होता है वो आनंद सिद्धांत से होता है, और वो क्या करता है, रियलिटी को साइड में करके, रियलिटी को तिरस्कार करके हमेशा आनंद की प्राप्ति ही करना चाहता है। तो सामाजिक व्यवहार में व्यक्ति का जो अहम है वो तो बुद्ध रहता है, प्रबुद्ध रहता है, स्ट्रांग रहता है, किंतु दिन के सपने जो हम देखते हैं या रात में जो सोते हैं उसमें लिबिडो काम करता है। तो जो चेतन अवस्था है उसमें तो हमारा अहम काम कर रहा है, लेकिन जो अचेतन अवस्था, स्वप्नों की दुनिया, उसमें लिबिडो काम कर रहा होता है। तो इस तरीके से इन दोनों ही प्रवृत्तियों में इंसान में हमेशा कंट्रोवर्सी चलती रहती है पूरे दिन भर तो या पूरे जीवन भर। तो लिबिडो की जो प्रवृत्ति है वो तो अहम, उसको क्या करता है, अहम दबाने का प्रयास करता है, क्योंकि लिबिडो कोई नैतिक बंधन को स्वीकार नहीं करता, किंतु अहम जो होता है वो सामाजिक बंधनों को, सामाजिक नैतिकताओं को के नियंत्रण में रहता है। इसलिए जो लिबिडो से संबंधित जितनी भी इच्छाएं हैं उस जो है वो सामाजिक और नैतिकता के विपरीत होती हैं, और अहम उन्हें हमेशा दबाने की चेष्टा करता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, लिबिडो से जनित जितनी भी इच्छाएं होती हैं वो सारी की सारी कहीं ना कहीं हमारे अचेतन मन में चली जाती हैं और कुंठा का रूप धारण कर लेती हैं। अब यही जो कुंठाएं हैं उसको हम कला के द्वारा बाहर निकाल सकते हैं। तो जिस प्रकार ऐसा कहते हैं, फ्रायड ने ये कहा कि अगर किसी प्रकार की ऊर्जा को या एनर्जी को रोक दिया जाए और तो वो विकृत रूप धारण कर लेती है, लेकिन अगर उसे उचित मार्ग दे दिया जाए, सही तरीके से उसको रास्ता दे दिया जाए, तो फिर वो बहुत अच्छे तरीके से काम करती है। तो इसी को उन्होंने कला से जोड़ते हुए बताया है कि हमारे जितनी भी कलात्मक जो हमारे एक्सप्रेशंस हैं वो हमारी उन दमित इच्छाओं का ही एक्सप्रेशन होते हैं कहीं ना कहीं। तो जितनी भी कलाकृतियां हैं वो दर्शकों को ऐसी तृप्ति देती हैं जो उनको बौद्धिकता और इंद्रियता से परे ही होती हैं, बियॉन्ड होती हैं। तो इड या ईगो, ये जो भी अंश हमारे अर्धचेतन मन में, हमारे सबकॉन्शियस माइंड में चले जाते हैं, उनका उदय कहाँ होता है, कल्पनात्मक रूप में होता है, हमारी कल्पनात्मक कलाओं में होता है। तो इस तरीके से कला की कल्पना का जो संपूर्ण एरिया है वो हमारा सबकॉन्शियस माइंड है। तो हमारी जितनी भी दबी हुई इच्छाएं और डिजायर्स हैं वो किसी ना किसी तरीके से अवसर पाकर और सिंबॉलिक तरीके से बिंबों को साथ में लेकर कला के माध्यम से बाहर आ जाती है। तो कला में अचेतन की अभिव्यक्ति जो होती है वो रंगों और रूपों के द्वारा होती है। और लेकिन जो है फ्रायड कहते हैं कि रंग जो है वो बहुत ज्यादा विश्वसनीय होते हैं, रंग मन के सभी स्तरों में प्रवेश करके उसको उत्तेजित कर देते हैं, जबकि जो रूप होते हैं वो अपने स्तरों के अनुसार से बदलते जाते हैं। तो फ्रायड कहते हैं कि कला इन सब मानसिक विकृतियों को जो कि हमारे नैतिक मन से उत्पन्न होती है दूर करने में सहायक होती है।
तो जिन बातों को हम साधारणतः सोसाइटी में लोगों के सामने कह नहीं कर पाते हैं, कर नहीं पाते हैं, उन्हें हम एकांत में अपने कला सृजन के माध्यम से अभिव्यक्त कर देते हैं। तो इस प्रकार कुछ एग्जाम्पल के तौर पर वो बताते भी हैं कि माइकल एंजिलो हैं या गोया हैं जो रेना, रेनासा कालीन आर्टिस्ट हैं, आ, उनकी कला में भी इस तरह का आंतरिक आक्रोश हमें नजर आता है। तो कलाएं जो होती है वो फ्रायड के हिसाब से हमारे मानसिक विकास में सहायक होती हैं। इसी प्रकार वे सौंदर्य के बारे में भी बताते हैं कि वो एक्चुअली में सौंदर्यानुभूति को मस्तिष्क में होने वाली कोई एक विशेष क्रिया नहीं कहते हैं, जैसा कि कोई भी दूसरे अन्य विचारकों ने कहा है, बल्कि बल्कि वो कहते हैं कि कलाकृति के आनंद को वो इंद्रिय जनित आनंदानुभूति के समान ही मानते हैं। वे कला को जीवन से जोड़कर देखते हैं, संबंधित करके देखते हैं और इसी के कारण सौंदर्य की जो अनुभूति है उसको कोई विशेष महत्व नहीं देते हैं, विशिष्ट नहीं कहते हैं। मानव के मस्तिष्क में जितनी भी कुंठाएं हैं उनका रण स्थल जो होती है वो यही आ, हमारा जो अंतर मन होता है। और जितनी भी हमारे सेक्सुअल डिजायर्स हैं वो मानसिक विकास में बचपन से ही इंसान के अंदर मौजूद रहते हैं। तो जो सौंदर्य की उत्पत्ति का आधार है वो उन्होंने कहीं ना कहीं इन्हीं सेक्सुअल डिजायर को माना है, और जो आगे चल के मानसिक पारिशोध का पारितोष का रूप धारण कर लेता है, जो उसे खुशी प्रदान करता है, सुख प्रदान करता है, अवार्ड है जो मेंटल रिवॉर्ड का काम करता है, मानसिक पारितोष का काम करता है। तो फ्रायड के अनुसार जो सौंदर्य की अनुभूति है वो एक तरीके का मेंटल रिवॉर्ड होती है, क्योंकि जैसे ही हम हमारी सारी दबी हुई इच्छाओं को बाहर निकाल देते हैं तो वो हमें मानसिक सुकून प्रदान करती है। तो जितने भी बाहरी जगत की उपयोगिता है या मेंटल जरूरत है, उन सब का सामंजस्य कहीं ना कहीं हमारी कला में सौंदर्य के रूप में होने लगता है। इसी कारण जितने भी चित्र हैं वो बहुत ज्यादा डिफरेंट वेराइटीज लिए हुए होते हैं, उनमें न्यूनेस होती है, नवीनताएं पाई जाती हैं। तो नेचर में हम उपयोगिता के आधार पर, हमारी जरूरतों के आधार पर ही इस ब्यूटी को ढूंढते हैं, इसी सौंदर्य को ढूंढते हैं। कैसे ढूंढते हैं? क्योंकि हम ये कहते हैं कि हम जब सुखी होते हैं तो हमारा जो माइंड है वो बाकी की बाहर की सभी चीजों में, प्रकृति के रूपों में उसका अनुभव करने लगता है। हर चीज हमें सुख प्रदान करती है, आनंद का अनुभव देती है। और जब हम दुखी होते हैं तो बाहर की सारी की सारी वस्तुएं ही हमें दुखी कर रही होती हैं। तो इस तरीके से हमारा मन ही है इन सभी सुख और दुख के सौंदर्य संबंधी कारणों का जो प्रमुख आधार है वो हमारा मन है। और हमारा मन हमेशा जो संचालित होता है वो होता है हमारे सेक्सुअल डिजायर से। तो फ्रायड के हिसाब से उन्होंने इस सेक्सुअल डिजायर पर बहुत ज्यादा फोकस किया, जो आगे चल के उनके आ, विरोध का कारण भी बना। बाकी के आ, विचारकों ने उस पर इसी आधार पर आक्षेप लगाए कि उन्होंने जो है वो यौन व्यापार को ही सबसे अधिक महत्व दिया है, हर एक क्षेत्र में उन्होंने इसी चीज को लागू किया है।
सिगमंड फ्रायड ने कलाओं पर अपना सिद्धांत तो दिया ही, साथ में उनके बहुत सारे ऐसे एस्पेक्ट्स भी हैं जिसमें हम उनके कलाओं की दुनिया में उनकी भूमिका को स्पष्ट और स्पष्ट कर सकते हैं। तो इसको समझने की कोशिश करते हैं कि क्योंकि फ्रायड का पूरे जीवन भर कलाओं से बहुत अधिक जुड़ाव रहा था, शुरुआत की जीवन से ही। तो ऐसे इन्वॉल्वमेंट का उन्होंने करते हुए उन्होंने जितने भी रिनासेंस आर्टिस्ट थे उस जमाने के, उनके व्यक्तित्व पर बहुत ज्यादा लिखा भी, बहुत सारे आर्टिकल भी उन्होंने पब्लिश किए। सबसे ज्यादा जो पुनरुत्थानकालीन कलाकार थे उनके व्यक्तित्व और उनके जीवन पर उन्होंने बहुत सारे लेख प्रकाशित किए। क्योंकि सिगमंड फ्रायड खुद एक आर्ट कलेक्टर के रूप में भी एस्टेब्लिश हुए थे, तो उनका जो संपूर्ण जीवन था, उन्होंने पूरे जीवन भर लगभग ढाई हजार जितनी भी प्राचीन कलाकृतियां थी उनका संग्रह किया और वो पूरे के पूरे दुनिया भर से उन्होंने वो सारे आर्टिफैक्ट्स चुने। ये उनका शौक भी रहा आर्ट कलेक्ट करने का। फिर जो उनका घर था, जहाँ वो वियना में रहते थे, जहाँ उनका घर था और जहाँ ऑफिस था, वहां पर वो सारे के सारे आर्टिफैक्ट्स को वो डिस्प्ले करते थे। तो बहुत ही सुंदर सा एक डिस्प्ले उनके ऑफिस में था। और लेकिन ये बाद में ये ऑफिस उनका लंदन में शिफ्ट हो गया था, क्योंकि हमने जैसे शुरुआत में जिक्र किया था कि उनको वियना छोड़कर लंदन आना पड़ा था, तो वो सारा का सारा अपना कलेक्शन भी लंदन ले आए थे। तो जो बाद में चल के वो जो उनका ऑफिस था एक म्यूजियम के रूप में कन्वर्ट कर दिया गया। 1986 में वो फ्रायड म्यूजियम के रूप में कन्वर्ट कर दिया गया। फिर उस उस समय पूरे के पूरे वर्ल्ड को जो उनका पर्सनल आर्काइव था वो समर्पित किया गया, डिस्प्ले किया गया और दुनिया को सामने उनका कलेक्शन इस बहाने आ गया। तो इस प्रकार जहां तो फ्रायड की एक तरफ तो उनकी पर्सनल जो रुचियां थी वो प्राचीन चीजों को कलेक्ट करने में थी, लेकिन जस्ट इसके अपोजिट आप देखेंगे कि उन्होंने जो साइको एनालिटिकल थ्योरी दी वो बीसवीं सदी आधुनिक टाइम के आवागार्द जो मूवमेंट था, कला आंदोलन था, उस पर सबसे ज्यादा प्रभाव उनके साइको एनालिटिकल थ्योरी का पड़ा था। तो इसमें कलाकार जो कहते हैं कि कलाकार पर बहुत प्रभाव पड़ा इसका, इन थ्योरी का। उन्होंने इस जितनी भी विजिबल दुनिया है, विजिबल वर्ल्ड है, उसके बियॉन्ड जाके उन सबका ध्यान जो गया उनके व्यक्तिगत मनुष्य के मस्तिष्क की खोज की ओर गया। वे सभी के सभी उनकी इस थ्योरी से प्रभावित होकर अपने माइंड की ओर, उसकी एक्सप्लोरेशन की ओर मुड़ गए। तो फ्रायड की थ्योरी ने पूरा का पूरा जो टाइम था वो बीसवीं सदी का, उसकी आत्मा को झकझोरने का काम किया। उनका जो ड्रीम एनालिसिस टेक्निक था उसने तो अंतर्राष्ट्रीय अति यथार्थवादी आंदोलन पर भी सबसे ज्यादा प्रभाव डाला। और आज के कलाकार, आज भी जितने भी कलाकार हैं वो फ्रायड की इस थ्योरी को अभी तक भी फर्टाइल सोर्स ऑफ मटेरियल मानते हैं। वहां से कहीं ना कहीं किसी तरीके से प्रेरणा लेकर अपना आर्ट मेकिंग कर रहे हैं। क्योंकि और उनकी उनका पर्सनल लाइफ आर्ट से जुड़ा हुआ था, तो जो उनका ग्रैंडसन था लूसियन फ्रायड, वो भी वो तो आधुनिक समय समकालीन कला का एक बहुत महान चित्रकार के रूप में स्थापित हुआ। और लूसियन फ्रायड को कौन नहीं जानता है, उनके काम को कौन नहीं जानता है। तो उस उन पर भी कहीं ना कहीं सिगमंड फ्रायड के ही फिलोसफी का, उनके कलेक्शन का प्रभाव पड़ा।
तो सिगमंड फ्रायड ने क्योंकि आर्ट लवर तो थे ही, आर्ट कलेक्टर भी थे, तो जितना भी कलेक्शन था उस पर उन्होंने बहुत कुछ लिखा भी, कला पर बहुत कुछ लिखा भी। वो क्योंकि बचपन से ही बहुत ज्यादा मोहित थे कलाओं पर, उनका फैसिनेशन था, तो अपने लेखन में भी उन्होंने हमेशा से इनको स्थान दिया। तो उनका एक क्योंकि कलाकारों के व्यक्तिगत अनुभवों पर वो लिख रहे थे, उनकी पर्सनैलिटी पर लिख रहे थे, तो उनका एक निबंध था, एक एस्से था, the Moses of Michelangelo, वो उन्होंने शुरुआती अपने समय में प्रकाशित किया। तो इस समय वो कलाकारों के जो पर्सनल पर्सनैलिटी थी, उनका बचपन था, फिर उसका प्रभाव उनके कला पर किस तरह पड़ता है, उस पर उन्होंने लेख लिखना शुरू किया। तो एक संपूर्ण पुस्तक ही उन्होंने लिखी लियोनार्डो दा विंची के कार्यों पर, उनके जीवन पर। तो इस पुस्तक का नाम था Leonardo da Vinci and a memory of his childhood, जो कि 1910 में प्रकाशित हुई थी। तो इसमें उन्होंने लियोनार्डो दा विंची के बचपन के बारे में, उनकी सेक्सुअलिटी के बारे में और इन सबका उनकी कला पर क्या प्रभाव पड़ा, उसका बहुत ही विस्तार से जिक्र किया है। तो सिगमंड फ्रायड के जितने भी कला से संबंधित एसेज थे, निबंध थे, उनमें बहुत ही ज्यादा ऐसा कहा जाता है कि ऑटोबायोग्राफिकल कंटेंट होता है, ऐसा कहा गया बाद के आरोप, मतलब जितने भी थिंकर्स थे उन्होंने ऐसा आरोप लगाया उन पर। अब क्योंकि वो खुद कहते हैं कि क्योंकि वो ये मानते थे, फ्रायड मानते थे कि किसी भी व्यक्ति का निजी जीवन उसकी बाद के जीवन को प्रभावित करता है, तो कलाकार का भी एक निजी जीवन होता है जो उसकी कला को प्रभावित करता है। इसीलिए उन्होंने ऑटोबायोग्राफिकल कंटेंट पर ज्यादा जोर दिया कि किस तरीके से उनका पर्सनल जीवन उनकी आर्टिस्टिक लाइफ को प्रभावित करता है। जब इन्होंने आगे चल के एक थ्योरी दी आइडेशनल मिमेटिक्स, जिसमें वो कहते हैं कि एक कलाकृति जो है वो ऑडियंस मतलब दर्शक और कलाकृति के बीच में एक एनर्जी का पावरफुल एक्सचेंज का कारण होती है। एक आर्टवर्क जो है वो ऑडियंस के पास एक पावरफुल एक्सचेंज करता है एनर्जी का, ऐसा वो एक अपनी थ्योरी में कहते हैं, और एम्पैथी का भी अनुभव करवाता है। तो वो खुद कहते हैं कि और यही जीवन का सबसे महत्वपूर्ण और मूलभूत हिस्सा होता है किसी का भी, किसी भी कलाकार का, किसी भी आम व्यक्ति का, और समाज में कलाओं की भूमिका बहुत अधिक महत्वपूर्ण है, ऐसा उन्होंने अपने लेखों में कई बार जिक्र किया है। तो हम फ्रायड म्यूजियम के बारे में बात करते हैं, जो कि उनका घर और ऑफिस था। तो लंदन में उनका जो घर और ऑफिस था उसको म्यूजियम में कन्वर्ट कर दिया गया था। और 1986 में तो जब वो बहुत ही अपने यंग एज में थे तब उनके पिता की मृत्यु हो गई थी। तो ऐसा ये जो उनका थोड़ा सा नेगेटिव टाइम पीरियड गुजरा, तो ऐसे टाइम में वो अपना मन को खुश करने के लिए आर्ट कलेक्ट करने की ओर जुड़े। उन्होंने थोड़ा थोड़ा आर्ट कलेक्ट करना शुरू कर दिया। जो उनकी लिमिटेड सोर्स ऑफ इनकम था उसी से वो चीजें खरीदते थे। तो शुरुआती दौर में तो उन्होंने जो रिनासा कालीन, इटली के रिनासा का कालीन जो प्लास्टर रेप्लिकाज हुआ करती थी, वो उन्होंने खरीदे। लेकिन जैसे जैसे उनकी माली हालत ठीक होने लगी, उनकी इनकम बढ़ने लगी, तो उन्होंने अपने कलेक्शन की रेंज को भी बढ़ा दिया और बहुत ही वास्ट रेंज उन्होंने कर ली। जितने भी प्राचीन अवशेष मिले उस जमाने में उनका कलेक्शन करना शुरू किया और क्योंकि उन्हीं पर फिर उनका लेख और सिद्धांत भी बाद में झलका। उनके सिद्धांतों में, उनके लेखन में उनका जो कलेक्शन था प्राचीन काल, उसके उसके प्रभाव भी उन्हें दिखने लगते हैं। और मैक्सिमम जो जितनी भी वस्तु उन्होंने खरीदी वो वियना के बाजारों से आई, वहां से उन्होंने खरीदी। तो उनका कलेक्शन एक वास्ट कलेक्शन था, उसमें Egypt, Greek, Rome, India, China, Etruria आदि देशों के कलेक्शन उनके डिस्प्ले में शामिल थे। फ्रायड की जो दीवारें थी उन पर उनका जो कलेक्शन था बहुत ही बेतरतीब तरीके से, बिल्कुल स्वतंत्र तरीके से कहीं पर भी डिस्प्ले कर दिया करते थे। तो ब्रायनी डेविस कहती हैं, उन्होंने ऐसा कहा कि उनकी जो स्टडी टेबल है उन पर बहुत छोटे छोटे से आकारों की कलाकृतियां भी रखी रहती थी। तो क्योंकि वो उन्हें छू सकते थे और उनको लेकर हाथ में घूम सकते थे, उनके बारे में सोच सकते थे। तो इसमें सबसे प्रमुख आकृतियों के अगर कलाकृतियों के नाम लूँ तो जैसे ग्रीक वेसल हुआ करते थे, इरोज का स्टेच्यू था, और सबसे ज्यादा जो फ्रॉइड प्रभावित थे वो टू फेस्ड फिगर स्टेच्यू जो छोटे छोटे से होते थे, जिनके दो सर होते थे, उनका बहुत बड़ा फैसिनेशन था फ्रॉइड को। तो कहीं ना कहीं इसलिए फैसिनेशन था क्योंकि वो डुअलिज्म की थ्योरी को रिफ्लेक्ट करता है। कौन सी ड्यूअलिज्म की थ्योरी? जैसे प्लेजर है या रियलिटी है, लाइफ है, डेथ है, कॉन्शियस है, सबकॉन्शियस है। तो इस तरीके से वो टू हेडेड फेसेस जो स्टेच्यूज थे उनका फैसिनेशन फ्रायड को रहा है। उनके कलेक्शन में एथीना नाम का एक स्टेच्यू सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है, जिसे गॉडेस ऑफ विजडम कहते हैं। तो ये सबसे उनकी वैल्यूबल और सबसे कीमती वस्तु उनके कलेक्शन की थी और उनके राइटिंग डेस्क पे हमेशा सेंटर में रखी रहती थी, जिसे फर्स्ट से सेकंड सेंचुरी एडी का उसका काम का माना जाता है। तो जब द्वितीय विश्व युद्ध के समय का, उनको ऑस्ट्रिया छोड़कर लंदन आना पड़ा, तब वो इस एथीना के स्कल्पचर को अपने साथ ले आए थे और अब भी वो उनके लंदन म्यूजियम में, उनके फ्रायड म्यूजियम में बहुत शान से रखी हुई है। सिग्मंड फ्रायड की थ्योरी का सबसे ज्यादा जो प्रभाव पड़ा वो अति यथार्थवादियों पर, जो सुरियलिज्म एक आर्ट मूवमेंट था, तो सुरियलिस्ट कलाकारों पर सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ा। ऐसा माना जाता है कि जो सुरियलिज्म आर्ट मूवमेंट है वो फ्रायड की थ्योरी से ही पनपा, जन्म लिया। तो फ्रायड की जो थ्योरी है उसका सर्वाधिक प्रभाव 20वीं सदी की शुरुआत में इस अति यथार्थवादी कला आंदोलन पर पड़ता है, ऐसा माना जाता है। क्योंकि इन अति अति यथार्थवादियों ने ही फ्रायड के विचारों को अपने कामों के द्वारा दुनिया के सामने लाकर प्रभावित किया या पॉपुलर किया। तो उनका जो फ्रायड का आइकॉनिक टेक्स्ट था द इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स, इसी से यही यही एक वो कलेक्शन था जिससे अति यथार्थवादी सबसे ज्यादा प्रभावित हुए और यही उनके लिए महत्वपूर्ण ग्रंथ साबित हुआ।
इसमें उन्होंने कहा था, फ्रायड ने कहा कि स्वप्न जो है वो हमारी सारी आंतरिक इच्छाओं के बारे में छिपे अर्थ को प्रदर्शित करते हैं और ये जो सारे के सारे इच्छाएं हैं, ये जो अर्थ हैं, अक्सर इरोटिक और सेंसुअलाइज सेक्सुअलाइज्ड होते हैं, ऐसा इस ग्रंथ में कहा गया है। तो अति यथार्थवादियों ने अपनी कला में सपनों की अचेतन दुनिया को बहुत ही आश्चर्यजनक जटिलताओं के साथ अलग-अलग टेक्निक्स के द्वारा एक्सप्लोर करने की कोशिश करी है। तो कई कलाकारों ने तो फ्रायड के फ्री एसोसिएशन, जो फ्रायड फ्री एसोसिएशन की टेक्निक की बात करते हैं, उससे प्रभावित होकर और उनका जो ऑटोमेटिक ड्राइंग टेक्निक है उससे प्रभावित होकर उसको अडॉप्ट ही कर लिया कई कलाकारों ने तो। और इस तरीके से उन्होंने कार्य किया कि उनका जो अनकॉन्शियस थॉट है वो बाहर आ सके। इसमें इनमें इसमें ये कहा गया कि जैसे बिना किसी विचार के जब हम ऑटोमेटिक ड्राइंग करने लगते हैं या इम्प्रोवाइज मेथड की मेथड को अपनाकर free flowing drawing and painting करते हैं, तो वो सारी की सारी टेक्निक अति यथार्थवादियों के चित्रों में हमें दिखाई देने लगती है, जहाँ कोई प्रीकॉन्शियस थॉट नहीं है और केवल इम्प्रोवाइज्ड मेथड में free flowing drawing and painting उन्होंने पेंट करी है। तो इसका एग्जाम्पल के तौर पर हम अगर काम देखें तो पॉल क्ली और जॉन मीरो के जितनी भी लिबरल ड्राइंग्स है, उनके लाइन ड्राइंग्स है, वो हमें इस श्रेणी में हम उनको रख सकते हैं। या मैक्स अर्नस्ट ने भी जो काम किया तो उनका जो काम था वो बिल्कुल ही चांस को लेकर, प्ले को लेकर, एक्सीडेंटल एक्सपेरिमेंट को लेकर उन्होंने काम किया। उसमें उन्होंने रबिंग, स्क्रैपिंग या कोलाज बनाए, क्योंकि उस जमाने में कोलाज ही ऐसा टेक्निक था जो कलाकारों को बहुत ही जल्दी से और एक बड़े स्ट्रेंज और अनएक्सपेक्टेड तरीके से इमेजेस को कंबाइन करने के लिए इंस्पायर करता था। तो इस तरीके से उन्होंने बहुत स्पीडली स्पीडी अगर उनको काम करना था तो उन्होंने ये सारे पैटर्न अपनाए। और तो फ्रांसीसी कवि हैं आंद्रे ब्रेतो, तो उन्होंने कहा, एक कोटेशन बोला कि जितनी भी समस्त हमारे मॉरलिटी है, समस्त नैतिकताएं हैं और जितने भी एस्थेटिक कंसिडरेशन है, इनके अलावा जितने भी हमारे लॉजिक हैं, इन सब के बिना अगर बिना किसी कंट्रोल के हम जितने भी विचार प्रदर्शित करते हैं वो इन सब के बिना कंट्रोल के ही होते हैं। तो इन्हीं विचारों से प्रभावित होकर जो 1950 में एक अमेरिकन एब्स्ट्रैक्ट एक्सप्रेशनिस्ट मूवमेंट सामने आता है, उसकी जो इंट्यूटिव आर्ट सामने आती है, वो इन्हीं विचारों से प्रभावित हुई जान पड़ती है। तो इसमें एग्जाम्पल के तौर पर विलियम डी कुनिंग और जैक्सन पॉलिक का अगर मैं नाम लूंगी तो गलत नहीं होगा, इनके काम कहीं ना कहीं इसी पैटर्न से डिपिक्ट किए गए हैं। तो अति यथार्थवादियों ने जो फ्रायडियन वर्ड है उसको पूरी तरीके से जगाने की कोशिश की और अपने खुद के ही सपनों से प्रेरणा ली अपने कामों में, और बहुत ही अजीबोगरीब तरीके से लाइफ लाइक रियलिटी को उन्होंने अपने कामों में दिखाया। जैसे मैं साल्वाडोर डाली के का एग्जाम्पल लूं, साल्वाडोर डाली एक बहुत बड़ा सररियलिस्टिक आर्टिस्ट रहा है। उसकी पेंटिंग में बहुत अजीब सी स्ट्रेंसी मिस्टिकल लैंडस्केप हुआ करते थे। जितनी भी ऑब्जेक्ट्स हैं बड़े ऐसा लगता है जैसे स्ट्रेच हो गए हैं और मॉन्स्टर जैसे बड़े डिस्टॉर्ट मतलब विकृत आकृतियां हमें उनके चित्रों में नजर आती हैं, जो कि आमतौर पर रियल रियलिस्टिक नहीं जान पड़ती हैं। हम आमतौर पर इस साधारण दुनिया में उन्हें नहीं देख पाते हैं। तो ये सारी की सारी चीजें कहीं ना कहीं सपनों में ही हमें नजर आती हैं। तो वो खुद कहते हैं कि इन सबका कहीं ना कहीं प्रेरणा जो है मुझे मेरे काल्पनिक सपनों से ही मिलती है और जिसे मैं सोते वक्त देखता हूँ। 1919 में जो अनकेनी नाम से अपना एक निबंध लिखा था, उसी का अति यथार्थवादियों पर सबसे ज्यादा प्रभाव पड़ा था। फ्रायड ने अनकेनी में कहा है कि यह जो है वो एक अजीब से अनफेमिलियर का ट्रांसपोर्टेशन है या ट्रांसलेशन है, और जो बड़ा सा हॉन्टिंग है, डिस्टर्बिंग है, लेकिन बाद में फेमिलियर भी हो जाता है। तो उन्हीं के शब्दों में that uncanny was a translation of something once familiar into the haunting and disturbing, making it strangely familiar. तो इस तरह से अनकेनी के लिखे हुए सारे के सारे उनके विचारों को अति यथार्थवादियों ने अपने कामों में तो दिखाया ही, साथ में बहुत सारे अलग-अलग मीडियम्स में भी उन विचारों को प्रदर्शित किया गया, जैसे स्कल्पचर्स में, फोटोग्राफी में, फिल्मों में, चित्रों में, इन सभी के माध्यम से कलाकारों ने फ्रायड के सिद्धांतों को प्रसिद्ध किया। एग्जाम्पल के तौर पर हम हांस पैलेमर का हॉन्टिंग डॉल्स चित्र देख सकते हैं, या मेन्स रे का एक कैडियो नाम का उनका काम है उसमें देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने बहुत ही एक आयरन है उसको, फ्लैट आयरन है उसको एक वेपन के तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन किया है। तो बाद में फ्रायड ने जब इतना काम हो चुका था उनके विचारों को लेकर, तो फ्रायड अति यथार्थवादियों से थोड़ा सा नाखुश भी थे। हालांकि उन्होंने खुद ने लिखा है कि the surrealist have apparently chosen me as their patron saint, मतलब अति यथार्थवादियों ने मुझे अपने कामों का एक पैटर्न संत चुन लिया है। लेकिन वो थोड़े से उनके कामों से अनइम्प्रेस्ड भी थे, क्योंकि वो कहते थे कि उन्होंने अपने कामों में बहुत ही ज़्यादा कहीं ना कहीं सेल्फ अपनी थॉट्स को दिखाया है कामों के द्वारा। फ्रायड के सिद्धांतों का कलाओं पर, आज की जो कला है उन पर भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। स्पेशली आधुनिक काल और समकालीन कला के क्षेत्रों में भी बहुत सारे यथार्थवादियों ने फ्रायड के सिद्धांतों पर काम किया। मूर्ति शिल्पी हैं एक लुइस बॉर्जेस, वो उन्होंने भी उनके सिद्धांतों का अनुसरण किया और अपने कामों में उसको स्थान दिया। ये खुद स्वयं भी कई बार अपने साइके साइको एनालिसिस के लिए सिटिंग करती थी, तो उनके कामों में भी एक ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट नजर आता है। वो खुद कहती हैं कि एक a form of psycho analysis उनके कामों में दिखता है उसी पे, और वो ये कहते हैं कि ये इसी तरह के काम जो करते हैं वही बेस्ट आर्ट है, वही अच्छी कलाएं मानी जाती हैं। तो उन्होंने अपनी कला के लिए थ्योरीज जो फ्रायड ने दी थी उसी को अपना बेस बनाया, और स्पेशली वो वाली थ्योरी जिसमें फ्रायड कहते हैं कि हम सभी में मेल और फीमेल एस्पेक्ट्स पाया जाता है, उनकी आइडेंटिटी हम सभी में होती है। तो वो जेंडर से रिलेटेड जो उनका विचार था वो लुइस बॉर्जेस के कामों में हमें दिखता है। इसी तरीके से जेनस फिलेरी है, एक वो है कि इसमें इसमें क्या है कि एक टाइटल है जो उन्होंने Roman god who is usually depicted with two faces, तो दो चेहरों वाले एक ईश्वर हैं रोमन, ये उन्हीं के बारे में बताया गया है। तो जो क्या करते हैं कि पीछे की तरफ भी देखते हैं, पास्ट की तरफ भी और फ्यूचर की तरफ भी देखते हैं। तो इसमें दो तरह की चीजें बताई गई हैं, एक तो हाइब्रिड सेक्सुअलिटी की बात की गई है और एक बहुत हॉरिफाइंगली ग्राफिक्स उसमें दिखाए गए हैं। एग्जाम्पल के तौर पर हम एक चित्र ले सकते हैं, the destruction of the father. और आज के जो आधुनिक युग के यंग ब्रिटिश आर्टिस्ट हैं उन्होंने तो फ्रॉयड को की फिलोसफी को बहुत ही ज़्यादा अनुसरण किया। हम यहाँ पे जो चित्र देख रहे हैं, सारा लुकास एक ब्रिटिश स्कल्प्टर हैं, तो उनका ये इंस्टॉलेशन देख रहे हैं एयू नेचुरल जो 1994 में बना है। इसमें इन्होंने फाउंड ऑब्जेक्ट्स का इस्तेमाल किया है और बहुत ही सिंपल तरीके से उनको अरेंज करके जेंडर के ऊपर एक अपना एक्सप्रेशन दिया है। तो इस इन सभी डिस्कशन से हम ये पता कर सकते हैं कि फ्रायड के सिद्धांतों का उस समय से लेकर आज समकालीन कला तक, कलाकारों तक कितना प्रभाव पड़ा है। तो इसी के साथ ही हमने आज फ्रायड के सारे सिद्धांतों को जाना और समझा। Thank you so much.